दोस्तों कैसे हैं आप सब? और एंट्रेंस एग्जाम के जो एप्लीकेशन फॉर्म हैं वो भरे जाने लगे हैं, तो आशा है कि आपने फॉर्म फिल कर दिया होगा या नहीं किया तो अभी जाकर कर दीजिए। तो पहला क्वेश्चन है, राज्यसभा के उपसभापति कौन है? हम लोग देख रहे हैं important question doctor Hari Singh Gour university entrance exam 2021 के लिए, और जानेंगे किस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो राज्यसभा के उपसभापति कौन है? अभी बने हैं इसलिए क्वेश्चन बन सकता है कि राज्यसभा के उपसभापति कौन है। तो हरिवंश नारायण सिंह हैं, यह राज्यसभा के उपसभापति हैं। थोड़ा जान लेते हैं, राज्यसभा उच्च सदन है और राज्यसभा में जो सभा सभापति होते हैं यानी चेयरमैन होते हैं राज्यसभा के, वो उपराष्ट्रपति होते हैं। जैसे वेंकैया नायडू राज्यसभा के सभापति हैं, उपसभापति हैं कौन? हरिवंश नारायण सिंह। दूसरा है, राज्यसभा में नेता विपक्ष कौन है? राज्यसभा में देखिए, जैसे राज्यसभा और लोकसभा दो सदन है तो दोनों में सत्ता पक्ष के नेता होते हैं और विपक्ष के। तो राज्यसभा में जो विपक्ष के नेता हैं वो है मल्लिकार्जुन खड़गे, और अभी बने हैं इसलिए क्वेश्चन बन सकता है। देखिए, जितने भी क्वेश्चन एंट्रेंस एग्जाम में या कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं, ऐसे नहीं पूछे जाते कि पूरे आपको सब पढ़ना है कि इसके अध्यक्ष कौन है या इसके सचिव कौन है। जो नए बनते हैं वो एग्जाम में पूछे जाते हैं। जैसे अभी राज्यसभा में नए नेता विपक्ष बने हैं मल्लिकार्जुन खड़गे, इससे पहले गुलाम नबी आज़ाद थे, तो क्वेश्चन बन सकता है। और लोकसभा में नेता विपक्ष कौन है? तो लोकसभा निम्न सदन है और इसके जो विपक्ष के नेता हैं वो हैं अधीर रंजन चौधरी। तो एक बार फिर से देख लेते हैं, राज्यसभा के उपसभापति कौन है? हरिवंश नारायण सिंह। राज्यसभा में नेता विपक्ष कौन है? मल्लिकार्जुन खड़गे। लोकसभा में नेता विपक्ष कौन है? अधीर रंजन चौधरी। लोकसभा निम्न सदन है, राज्यसभा उच्च सदन है। भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं सुशील चंद्रा। भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में, तो सुशील चंद्रा हैं। नेक्स्ट है, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन है? तो comptroller and auditor general of India कौन है? गिरीश चंद्र मुर्मू हैं जो वो भारत के कैग हैं। इसे शॉर्ट फॉर्म में सी ए जी भी कहते हैं। कभी कभार कैग का फुल फॉर्म भी पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट है, नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? नीति आयोग से क्वेश्चन बनता ही बनता है एक आध कि नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष कौन थे या नीति आयोग कब बना, या नीति आयोग योजना आयोग के योजना आयोग को मतलब रिप्लेस कर कर नीति आयोग बना है। नीति आयोग का फुल फॉर्म भी पूछ लेते हैं, national institution of transforming India. तो इस टाइप से क्वेश्चन बनते हैं। तो नीति आयोग का जो अध्यक्ष होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं, जो अभी नरेंद्र मोदी हैं। उपाध्यक्ष हैं राजीव कुमार, पहले थे अरविंद पनगड़िया। नीति आयोग के सीईओ कौन है? नीति आयोग के सीईओ हैं अमिताभ कांत। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये आपको पढ़ना है। नीति आयोग के सीईओ कौन है? अमिताभ कांत। नेक्स्ट है, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? पंद्रहवां वित्त आयोग अभी बना है, पूरे वित्त आयोग के अध्यक्ष नहीं पढ़ने हैं। अभी पंद्रह वित्त आयोग आया था तो उसके अनुशंसा रिपोर्ट वगैरह आई थी, वो सब आपको नहीं पढ़ना, बस इतना जानना है। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो एन के सिंह पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट है, अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन किस पार्टी से संबंधित है? देखिए, जो बाइडन चर्चा में है, अभी अमेरिका के राष्ट्रपति का चुनाव हुआ था, आपको सब पता है, तो इसलिए क्वेश्चन बन सकता है कि अमेरिका के राष्ट्रपति कौन है, तो जो बाइडन है, या कौन से भी राष्ट्रपति हैं, कौन से नंबर के हैं, छियालीसवें सैंतालीसवें, इस टाइप से क्वेश्चन एक ये बनता है, किस पार्टी से संबंधित हैं। तो जो डोनाल्ड ट्रंप थे इससे पहले वो थे रिपब्लिक पार्टी से। डी से डोनाल्ड ट्रंप, डी से डेमोक्रेटिक नहीं, डी से डोनाल्ड ट्रंप, आर से रिपब्लिक। डोनाल्ड ट्रंप थे रिपब्लिक से और जो बाइडन है डेमोक्रेटिक पार्टी से। बराक ओबामा थे, वो भी डेमोक्रेटिक पार्टी से संबंधित थे। बराक ओबामा ने एक पुस्तक लिखी, वो भी पूछी जा सकती है, इंपॉर्टेंट है, ए प्रॉमिस्ड लैंड, लिख लीजिए आप अगर नोट्स बना रहे हैं तो।
नेक्स्ट है ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? ऑस्ट्रेलिया चर्चा में है और क्वाड ग्रुप में मेंबर भी है। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री हैं स्कॉट मॉरिसन। नेक्स्ट है, और आपको राजधानी में मैं एक वीडियो, अब मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा कि राजधानी कौन कौन सी पढ़नी है, क्योंकि स्टूडेंट्स सारा कुछ पढ़ लेते हैं। आपको जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, जैसे इंपॉर्टेंट राजधानी पूछी जाती हैं, इंपॉर्टेंट देश पूछे जाते हैं, पूरे पूरे नहीं पढ़ना है, तो ये सब मैं आपको बता दूंगा। तो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है। देखिए राजधानी इंपॉर्टेंट पूछी जाती है, जैसे वियतनाम की हनोई है, या जो चर्चा में जैसे अफगानिस्तान, अभी तालिबान ने वहाँ पर कब्जा कर लिया है तो तालि अफगानिस्तान की पूछ लेंगे, ईरान चर्चा में था, ईरान अमेरिका न्यूक्लियर डील से ईरान की पूछ लेंगे, इसराइल की पूछ लेंगे, और जो नए चर्चा में रहते हैं इस टाइप्स की राजधानी पूछी जाती हैं। तो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है। यास तूफान का नामकरण किस देश ने किया? यास तूफान, अगर आप न्यूज़ देखते हैं, न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, तो आपने ये तूफान अभी चर्चा में सुने होंगे। यास और एक और आया था तोकाते, इसे हिंदी में ताउते कहते हैं अपनी भाषा में। तो यास तूफान का नामकरण किया था ओमान देश ने। ओमान एक देश है और आपने सुना होगा ट्वेंटी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, अगला जो ट्वेंटी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होगा पहले भारत में होना था शायद, तो अब वो यूएई और कुछ मैच उसके ओमान में होंगे। ताउते तूफान का नामकरण किस देश ने किया? तोकाते तूफान इसका नाम था, तो यह किया था म्यांमार ने। म्यांमार से क्वेश्चन एमपीपीएससी एग्जाम में तक बन गया था। देखिए भारत का पड़ोसी देश से म्यांमार है तो सब आप जानते हैं। इसके अलावा म्यांमार में अभी आर्मी का शासन हो गया था, तो क्वेश्चन ऐसा बना था कि अभी हाल ही में भारत के किस पड़ोसी देश में आर्मी का शासन हो गया, तो यह क्वेश्चन भी एंट्रेंस एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो वो म्यांमार है। और म्यांमार से और क्वेश्चन बनते हैं। भारत ने एक पनडुब्बी दी थी म्यांमार को, I N S Sindhuvir, Indian naval ship Sindhuvir उसका नाम था। ये सब नहीं पूछा जाएगा आपसे, बस जनरली पूछा जाएगा म्यांमार की कैपिटल क्या है या क्या भारत म्यांमार से सीमा साझा करता है, इस टाइप से क्वेश्चन बनते हैं। कोयला उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान किस देश का है? तो कोयला उत्पादन में चीन का है प्रथम स्थान है, और चीन के साथ भारत सीमा साझा करता है। और मैकमोहन रेखा, मैकमोहन रेखा और एलएसी दोनों, अगर क्वेश्चन आया मैकमोहन रेखा भारत किस देश के साथ साझा करता है, ऑप्शन में दे देंगे पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ईरान या कुछ और दे देंगे। तो मैकमोहन रेखा भारत चीन के साथ साझा करता है, रेड क्लिफ रेखा करता है पाकिस्तान के साथ। देखिए यह क्वेश्चन बनना है। सीमा विवाद अभी चर्चा में था, आपको पता है पिछले वर्ष कोरोना के दौर में, तो कोरोना से कुछ क्वेश्चन बनेंगे और सीमा विवाद से क्वेश्चन बनेंगे कि भारत सबसे लंबी सीमा रेखा किस देश के साथ साझा करता है, या मैकमोहन रेखा किस देश के साथ, एलएसी किस देश के साथ, एलओसी किस देश के साथ, एलएसी का फुल फॉर्म पूछ लेंगे, एलओसी का फुल फॉर्म पूछ लेंगे, और इस टाइप से क्वेश्चन बनते हैं। तांबा उत्पादन में प्रथम स्थान किस देश का है? तांबे में है प्रथम स्थान पर चिली। चिली एक देश है या दक्षिण अमेरिका का देश है, इतना सब आपको नहीं पढ़ना है, बस तांबे उत्पादन में प्रथम स्थान किस देश का है? चिली का। दलहन उत्पादन में भारत का स्थान विश्व में कौन सा है? इस टाइप के क्वेश्चन बन जाते हैं कि दूध उत्पादन में भारत का देश विश्व में कौन सा स्थान है। जो इंपॉर्टेंट पूरे नहीं पढ़ना है, बस कुछ इंपॉर्टेंट, जैसे दूध उत्पादन में पढ़ लीजिए, थोड़ा सोयाबीन में पढ़ लीजिए, गेहूं में भारत का कौन सा है, दूसरा है, तीसरा है, ये सब आप पढ़ लीजिए, चावल में पढ़ लीजिए, ये चार पांच इंपॉर्टेंट बस पढ़ना है। तो दलहन उत्पादन में भारत का विश्व में पहला स्थान है। और देखिए मध्य प्रदेश का भी दलहन और तिलहन में पहला स्थान है। मध्य प्रदेश से क्वेश्चन यूनिवर्सिटी एग्जाम में कम पूछे जाते हैं क्योंकि सेंट्रल यूनिवर्सिटी इसलिए इसकी संभावना कम है। तो मध्य प्रदेश का भी आप जान लीजिए, दलहन उत्पादन में तिलहन में एमपी पहले पे है। सागौन सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में पाया जाता है, जिसे हम अपनी भाषा में सगोना का वन कहते हैं, और सबसे ज़्यादा वन भी मध्य प्रदेश में है। क्षेत्रफल के पॉइंट ऑफ व्यू से यह क्वेश्चन तो बन सकता है कि किस राज्य में एरिया वाइज सबसे ज़्यादा वन है, यानी फॉरेस्ट है, जंगल है, तो वो मध्य प्रदेश में ही है। और सोयाबीन में भी मध्य प्रदेश पहले स्थान पर है। विदेशी सेवा और सबसे ज़्यादा टाइगर मध्य प्रदेश में है, इसलिए इसे टाइगर स्टेट कहा जाता है। नेक्स्ट है, विदेशी सेवा संस्थान का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो विदेशी सेवा संस्थान, इसका नाम बदल कर रख दिया गया है सुषमा स्वराज विदेशी संस्थान। तो सुषमा स्वराज पहले विदेश मंत्री भी थी। मोहाली हॉकी स्टेडियम का नाम किसके नाम पर रख दिया गया है? तो मोहाली हॉकी स्टेडियम का नाम रख दिया गया है Balbir Singh senior hockey stadium, इसका नाम है रख दिया गया है बलबीर सिंह सीनियर के नाम पर। आपको एक बात बताऊं, हॉकी से क्वेश्चन बन सकता है, क्योंकि हॉकी में भारत ने ओलंपिक में इकतालीस साल बाद मेडल जीता। क्वेश्चन यह भी बन सकता है एंट्रेंस एग्जाम में। थोड़ा आपको अपना माइंड खुला रखना है, क्योंकि इस टाइप से क्वेश्चन बनेंगे। ओलंपिक अभी हुआ है, 2020 में होना था, अब 21 में हुआ। क्वेश्चन बन सकते हैं कि कितने मेडल जीते ओलंपिक में, या हॉकी में कितने साल बाद मेडल जीता, या हॉकी में महिला टीम की कप्तान कौन थी, हॉकी पुरुष टीम के कप्तान कौन थे, या जो नीरज चोपड़ा ने मेडल जीता वो किस खेल में जीता, या भारत ने कितने गोल्ड जीते, भारत ने कितने सिल्वर जीते। This types of question has been asked in entrance exam and previous year also. So ये सब आपको पढ़ना है। नेक्स्ट, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? देखिए, मैंने आपको पहले बताया था, मेन मेन अध्यक्ष पढ़ने हैं जो चर्चा में हैं या जो इंपॉर्टेंट नए बने हैं अभी, या तो हाल ही में बने हैं या जो चर्चा में है वो ही पूछे जाते हैं। आप प्रीवियस ईयर पेपर, इसीलिए मैंने कहा था प्रीवियस ईयर पेपर देखिए और सिलेबस देखिए। तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष बने हैं जस्टिस अरुण कुमार मिश्रा। नेक्स्ट है, सुंदरलाल बहुगुणा का निधन हुआ, वह कौन थे? सुंदरलाल बहुगुणा हाल ही में निधन हुआ, आपने सुना हुआ चिपको आंदोलन संबंधित थे और महान पर्यावरणविद थे, उत्तराखंड से इनका संबंध था और यह महान पर्यावरणविद थे। नेक्स्ट है, मोतीलाल वोरा का निधन हुआ, वह कौन थे और कहाँ के पूर्व मुख्यमंत्री थे? तो मोतीलाल वोरा हाल ही में इनका निधन हुआ दिसंबर के आसपास 2020 में, यह मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री थे। देश के पहले लोकपाल कौन बने हैं? तो जस्टिस पिनाकी चंद्र घोष देश के पहले लोकपाल बने हैं। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि कौन है? संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि हैं टी एस त्रिमूर्ति। संयुक्त राष्ट्र से भी एक आध क्वेश्चन बन जाता है कि संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है, और भारत अभी संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अस्थायी मेंबर चुना गया है दो वर्ष के लिए, तो यह भी क्वेश्चन बन सकता है कब तक के लिए है, या संयुक्त राष्ट्र के परमानेंट मेंबर कितने हैं या नॉन परमानेंट मेंबर कितने हैं, इस टाइप से क्वेश्चन बन जाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में मुख्य अर्थशास्त्री कौन है? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मतलब होता है आईएमएफ, यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। इसके हेडक्वार्टर पूछे जाते हैं, तो आईएमएफ के हेडक्वार्टर हैं वाशिंगटन डीसी में, और गीता गोपीनाथ हैं इसकी मुख्य अर्थशास्त्री हैं। नेक्स्ट है, बशर अल असद किस देश के चौथी बार राष्ट्रपति बने? उससे पहले मैं आपको बता दूं, जो भी कोई भारतीय है वो विदेशी अगर किसी चीज़ का वो बना है अध्यक्ष, हेड या चेयरमैन, सीईओ, तो उनसे क्वेश्चन बनते हैं। जैसे माइक्रोसॉफ्ट के भी चेयरमैन बन गए थे कौन, सत्य नडेला, या गूगल के सीईओ कौन है, तो वे सीईओ पढ़ने हैं जो भारत भारतवंशी हैं, वो विदेश में मतलब वो सीईओ वगैरह बन गए हैं। जैसे अभी कमला हैरिस भारत मूल की हैं और उपराष्ट्रपति बने हैं अमेरिका की, तो उनसे क्वेश्चन बन सकता है। मतलब जो भारत का है और किसी कंपनी का हेड बन गया हो, आप समझ रहे हैं, तो इनसे क्वेश्चन बन जाते हैं। बशर अल असद किस देश के चौथी बार राष्ट्रपति बने? सीरिया के।
नेक्स्ट है इजराइल के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? इजराइल चर्चा में था अभी, और इजराइल के नए प्रधानमंत्री बने हैं नेफ्ताली बेनेट। देखिए इजराइल के नए बने हैं, इंग्लैंड के बने थे पिछली वर्ष बोरिस जॉनसन, और जापान के बने थे, अमेरिका के तो राष्ट्रपति पता ही है। इस टाइप से जो नए बने हैं तो वो आज सब आपको पढ़ना है। नेफ्ताली बेनेट पूरे नहीं पढ़ना है कि 208 देश हैं तो 208 ही के पढ़ लीजिए, नए प्रधानमंत्री राष्ट्रपति बिल्कुल नहीं पूछे जाएंगे। आप बस दो, दो या दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, दो या तीन क्वेश्चन, तो वो आपको जो नए बने हैं या जो चर्चा में है वो सब आपको पढ़ना है। जैसे अभी फ्रांस के राष्ट्रपति चर्चा में थे तो कौन है वो सब आपको पता होना चाहिए, इमानुएल मैक्रोन है। अंतर्राष्ट्रीय सौर महागठबंधन के महानिदेशक कौन बने हैं? तो देखिए भारतीय हैं इसलिए पढ़ना है। अंतर्राष्ट्रीय सौर महागठबंधन के महानिदेशक बने हैं अजय माथुर। नेक्स्ट है मालदीव की संसद को क्या कहते हैं? जितने भारत के पड़ोसी देश हैं उनकी कम से कम आपको प्रधानमंत्री आना चाहिए, थोड़े बहुत राष्ट्रपति आना चाहिए, संसद आना चाहिए उनको। तो भारत के जितने पड़ोसी देश हैं, सात आठ जितने भी पड़ोसी देश हैं, इनके तो आपको आना ही चाहिए। तो मालदीव की संसद को क्या कहते हैं? मजलिस। नोबेल शांति पुरस्कार 2020 किसे मिला? नोबेल शांति पुरस्कार 2020 मिला वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को। एक आध दो क्वेश्चन पुरस्कार से बनते हैं, चाहे वो दादा साहब फाल्के पुरस्कार हो, नोबेल शांति पुरस्कार हो, पद्म भूषण पुरस्कार हो, खेल रत्न हो, एक दो क्वेश्चन पुरस्कार से बनते ही बनते हैं। और ये आपके चार से छः नंबर पक्के करवा सकते हैं एग्जाम में, जो आपको मेरिट में काफ़ी ऊंचाई पर ले जा सकते हैं। नोबेल शांति पुरस्कार 2020 किसे मिला? वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को। 2021 में कितने व्यक्तियों को पद्म विभूषण पुरस्कार दिया गया? तो सात व्यक्तियों को दिया गया। और इसमें जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे भी थे। किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री को जनसेवा के लिए पद्म विभूषण पुरस्कार प्राप्त किया गया? तो जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे को। 2023 क्रिकेट वर्ल्ड कप किस देश में होगा? देखिए 2023 क्रिकेट वर्ल्ड कप होगा या भारत में होगा? तो भारत में जो भी होगा खेल अगले दो तीन साल में वो आपसे पूछे जा सकते हैं। ओलंपिक जैसे अभी हुए, अगले कब होंगे चौबीस में ये पूछे जाएंगे, अट्ठाईस तक के पूछे जा सकते हैं। और कॉमनवेल्थ गेम आप कब होंगे वो पूछ लेंगे, एशियाई गेम कब होंगे ये पूछ लेंगे, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप कहाँ किस देश में होगा, आईपीएल किस देश में होगा, ये सब क्वेश्चन बन सकते हैं। फीफा वर्ल्ड कप 2022 किस देश में होगा, इस टाइप के क्वेश्चन आपको पढ़ना है। भारत ने ओलंपिक में कितने पदक जीते 2021 ओलंपिक में? तो सात पदक जीते, आपको पता है। विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? तो एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। दिवस से एक दो क्वेश्चन बनते हैं। मैंने पिछली वीडियो में स्पेशल इसीलिए दिवस दिवस बता दिए थे कि ये इंपॉर्टेंट हैं, बीस पच्चीस बताए थे, तो आप पढ़ लीजिए, पिछली वीडियो जाकर देख लीजिए। दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। आरटीजीएस का फुल फॉर्म क्या है? तो आरटीजीएस का फुल फॉर्म है real time gross settlement. Full form आपको पढ़ने जो चर्चा में है या आपको सामान्य भाषा में आप यूज करते हैं, जैसे यूपीआई है आप जानते होंगे, और आरटीजीएस वगैरह आप सुने होंगे, नेफ्ट एक, एक नेफ्ट होता है, एनईएफटी नेफ्ट, नीति आयोग चर्चा में है, ईवीएम है, इस टाइप से आरटीपीसीआर एक टेस्ट होता है तो उसका फुल फॉर्म, ये सब आपको फुल फॉर्म पढ़ना है। तो आरटीजीएस का है real time gross settlement, NITI Aayog का है national institution for transforming India, EVM का है electronic voting machine. Chandrayaan two कब लॉन्च हुआ था? चंद्रयान थ्री चर्चा में है इसलिए टू पूछा जाएगा। चंद्रयान टू लॉन्च हुआ था बाईस जुलाई दो हज़ार उन्नीस को। मैकमोहन रेखा भारत किस देश के साथ साझा करता है? तो मैकमोहन रेखा चीन के साथ करता है, अभी बताया था।
व्लादिमीर पुतिन कब तक रूस के राष्ट्रपति के पद पर रह सकते हैं? तो 2036 तक व्लादिमीर पुतिन रूस के राष्ट्रपति पद तक रह सकते हैं। नई शिक्षा नीति लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? नई नई शिक्षा नीति है, कोरोना है, ए, तो ओलंपिक गेम है, ये चर्चा में है। तो नई शिक्षा नीति देखिए इस क्वेश्चन बनेगा, अभी 2020 में आई थी नई शिक्षा नीति, इससे पहले कब आई है क्वेश्चन बनेगा, और इसके अध्यक्ष वगैरह कौन थे नई शिक्षा नीति की, या नई शिक्षा नीति दूसरी आई थी, या प्रधानमंत्री कौन थे, ये सब क्वेश्चन बनते हैं। तो नई शिक्षा नीति लागू करने वाला पहला राज्य बना था हिमाचल प्रदेश। पंद्रह अगस्त 2021 को कौन सी बार भारत ने स्वतंत्रता दिवस मनाया? तो यह पचहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस था। राफेल उड़ाने वाली पहली महिला पायलट कौन बनी? तो शिवांगी सिंह बनी। राफेल विमान, राफेल विमान भारत ने किस देश से खरीदे? फ्रांस से खरीदे। किस एयरबेस पर पहली बार उतरे? अम्बाला एयरबेस पर उतरे। इस टाइप से क्वेश्चन बनते हैं। किस कंपनी ने बसा बनाए? तो डसॉल्ट एविएशन है एक कंपनी, उसने बनाए हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप कर लीजिए वीडियो को लाइक और चैनल को subscribe. So thanks for watching the video, thank you.